नमस्कार दोस्तों, तो कैसी है मेरी पहाड़ी यूट्यूब फैमिली। सबसे पहले आपको गुड मॉर्निंग। अभी सुबह के सात बज रहे हैं, मैं भी उठ चुका हूँ और काफ़ी बढ़िया व्यूज आ रहे समय में, क्लीन धूप खिली हुई है और बढ़िया नज़ारे देखने को मिल रहे हैं।
तो दोस्तों हम लोग चल रहे हैं कसैली से घर की तरफ को, और हरीश भाई ले जा रहे हैं अभी सिलेंडर और मैं ले जा रहा हूँ दूध की दोनों बाल्टियाँ। तो पहाड़ों में तो नॉर्मल अपना जो दैनिक जीवन है यहाँ पर शुरू हो चुका है, और शहरों में आप बताइए क्या हाल है। काफ़ी शानदार मॉर्निंग व्यू आ रहा है अभी, बेहतरीन नज़ारे देखने को मिले हैं, क्लीन धूप आज खिली हुई है। दोस्तों पहुँच जाते हैं घर पे। मेन अभी घर की चढ़ाई चढ़ रहे हैं। हरीश भाई के लिए भी आज सुबह सुबह वर्कआउट हो गया, पंद्रह मिनट हो गए, सिर में पूरा भरा हुआ सिलेंडर लेके जा रहा है। तो पहाड़ों में थोड़ा कष्टदायी तो रहता है, लेकिन ठीक है, आदत रहती है हम लोगों को। तो दोस्तों अभी सुबह के दस बज रहे हैं और सीन अभी ऐसा है, हमने तो नाश्ता कर दिया है। मैं जा रहा हूँ थोड़ा जंगल की तरफ और साथ में ले जा रहा हूँ देखिए कुल्हाड़ी, थोड़ा लकड़ी फोड़नी है घर के लिए, क्योंकि घर में भी ज़रूरी दोस्तों काम वाम करना ही पड़ता है। हमारे यहाँ तो पहाड़ों में सभी कुछ काम होता है, सभी कुछ लाइक सुबह से लेकर शाम तक काम ही काम होते हैं पहाड़ों में। तो थोड़ा बहुत घर ही में है तो घर ही की हेल्प कर देते हैं, और साइडों में भी काम चल नहीं रहा है क्योंकि थोड़ा बहुत अभी है ही गीला वीला। तो जब सब कुछ ठीक हो जाता है तो फिर साइडों पे काम चलेगा। तो जब तक घर में है घर पे काम करते हैं, क्योंकि घर पे भी काम करना ज़रूरी है। तो हरीश भाई आ जाता है, हरीश भाई का वेट है मुझे, तो वो आ जा वो आ जाता है। उसके बाद लकड़ियाँ फाड़ते हैं, देखते हैं फूटती हैं नहीं फूटती हैं। पुरानी लकड़ियाँ भी आपको उसके पास ले चलता हूँ। तो दोस्तों फाइनली ये है, हम तो पहुँच तो गए हैं वहाँ पे। ये सामने में हमारी रही लकड़ियाँ जिनको हमें फोड़ना है। ये देखिए मस्त खूंट हैं, जिन्हें हम खूंट बोलते हैं, बांस के, प्योर लकड़ी है ये, एकदम सूखी हुई है। ये बस जो हथौड़ा होता है और जो हम बोलते हैं आड़े, सब्बल टाइप में होता है, छोटा होता है पर उसको हम आड़े बोलते हैं, तो उनसे ये फूटेगा। और हमारे पास दोस्तों कुल्हाड़ी तो मैं देखिए कुल्हाड़ी ला गया, पर यहाँ आके पता चला हमारे पास आड़े तो हैं पर घन नहीं है, जो हथौड़ा बोलते हैं। तो उसी को लाने के लिए पास में पड़ोस में जा रहा हूँ मैं। और हरीश भाई चले गया है घर, हरीश भाई तो चले गया है घर, सामने में आपको घर दिख रहा होगा, वहाँ से लेके आएगा आड़े। और मैं यहाँ पर पड़ोस में जाता हूँ, मैंने पड़ोसी घर में बात करी मैंने, तो वहाँ से मेरे को घन मिल जाएगा, तो उसको ले आता हूँ। तो फिर यहाँ पर आते हैं, फिर अपना यहाँ पर काम करेंगे। हरीश भाई सामने घर से ले आता है आड़े। और ये हमारा नेचुरल स्रोत है पानी का। जब यहाँ पे बरसातों के टाइम में पानी यहाँ पे फूटता है तो कम से कम पाँच सात महीने यहाँ पे रहता है।
और ऊंचाई से शानदार व्यू आता है मेरे गांव से। हम गांव में सबसे ऊंची वाली जगह पे रहते हैं और यहाँ देखिए सब आसपास जंगल है, हमारे ऊपर पूरा जंगल है जहाँ पर हम रहते हैं। मैं पहुँच जाता हूँ उस घर में, मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि कहाँ पर मैं आया हुआ हूँ। और मेरे पीछे देखिए जंगल का क्या मस्त व्यू आ रहा है, मज़े आ गया। आज घर ही में है, काम कर रहे हैं और खा रहा हूँ अभी बाल मिठाई, इसको तो आप पहचानते होंगे। तो ये है अल्मोड़ा की फेमस बाल मिठाई, इसको आप भली भांति जानते होंगे। तो कल दीपू भाई गया था जागेश्वर और वहीं से मिठाई लेके आया हुआ है। तो मिठाई अभी खा रहा था, तो पहुंच जाता हूँ गाँव में, मैं अभी आपको दिखाता हूँ सामने में। तो दोस्तों सामने जो घर देख रहे हैं वहाँ पर मुझे जाना है, वहाँ से लेना है घन, जिसको हम हथौड़ा बोलते हैं। और काफ़ी शानदार व्यू जा रहे हैं देखिए, अभी काफ़ी ऊंचाई पे हूँ मैं, हम काफ़ी ऊंचाई पे रहते हैं और काफ़ी खूबसूरत क्लीन व्यू देखने को मिल रहा है सभी जगह। बढ़िया धूप खिली हुई है। तो पहुँच जाता हूँ उस घर में, उसके बाद करेंगे आगे आपसे बातें। और देखिए नीचे खेतों पे कितनी नमी हुई है, बढ़िया हो गया खेतों के लिए। पेड़ वेड़ लगना लगाने वाले दिन है आजकल। और इस प्रकार जैसे एक गड्ढे देख रहे हैं, यहाँ पर गड्ढा खोदा हुआ है, वहाँ पर गड्ढा खोदा हुआ है, इस प्रकार ऊपर भी खोदे हुए हैं। तो इस प्रकार आजकल गड्ढे खोदे जाते हैं और पेड़ लगाए जाते हैं इन पर। आपका आड़ू का पेड़ हो गया, पुलम का पेड़ हो गया, और जैसे ठंडा एरिया है तो वहाँ सेब के पेड़ भी लगाए जाते हैं आजकल। खेतों के लिए काफ़ी शानदार हुआ है देखिए। दोस्तों फाइनली पहुँच गया हूँ यहाँ पर उनके घर में। ये सामने छोटी बच्ची दीपा, और देखिए ये वाला घन ले जाना है, हथौड़ा जिसको हम बोलते हैं, लेकिन इसका बिंदा टूटा हुआ है, फिर भी हमारा काम चल जाएगा इससे। ये है दीपा। और देखिए इन्होंने मस्त यहाँ पे गाय बांध रखी है और मस्त अपना चर रही हैं। और सामने एक खतरनाक कुत्ता भी पाला हुआ है, ये काफ़ी नाराज़ हो रहा है मेरे से, देखिए एकदम पोजीशन ले रखी है उसने, ये खतरनाक कुत्ता है। और यहाँ से इनके ऊपर से देखिए काफ़ी शानदार व्यू आ रहा है, ऊपर जंगल, काफ़ी ग्रीनरी नज़र आ रही होगी। तो चलता हूँ मैं यहाँ से जहाँ पर मुझे पहुँचना है लेके। दोस्तों फाइनली वहाँ पर पहुँच चुका हूँ। अब यहाँ पर हम कार्यक्रम स्टार्ट करेंगे लकड़ी फोड़ने का। आज सोलह पाउंड का घन चलाना है भाई। ये वो जिसे हम घन बोलते हैं हथौड़ा, ये उसके साथ जो लकड़ी फाड़ेगा इसको बोलते हैं आड़े। तो आप कार्यक्रम स्टार्ट करते हैं, सोलह पाउंड घन चलाना आज, देखते हैं। हैवी वर्क आज भी है हमारा, हार्ड वर्क। तो फाइनली दोस्तों देखिए हमने लकड़ी यहाँ पर थोड़ी बहुत फाड़ दी है। बहुत मेहनत लगती है, बांस की लकड़ी होती है, बहुत हार्ड लकड़ी होती है ये, बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है इसके लिए। लगातार सोलह पाउंड का इस पर घन चलाया जा रहा है, कभी हरीश भाई चला रहा है, कभी मैं चला रहा हूँ। और फाइनली देखिए फूट गई है लकड़ी, बहुत हार्ड होती है। अभी फट के जब इसके अंदर जो होता है मैं वो दिखाऊंगा आपको। ये देखिए फ्रेंड, एकदम हार्ड लकड़ी होती है बांस की, और देखिए जब फट गई इतनी लाल एकदम मजबूत, बहुत देर तक इसकी टेक रहती है जब इसके कोयले होते हैं, बहुत हार्ड लग रही। अभी आसानी से फूट जाएगी, अब कोई दिक्कत नहीं है इसको फोड़ने में, क्योंकि दो पार्ट हो चुके हैं इसके अलग। कुल्हाड़ी से तो फूट नहीं सकती है, इसीलिए इसके लिए ऐसे ही हथियार चाहिए जो मैंने आपको बताया। तो चलिए फाइनली दोस्तों अभी बज रहे हैं दोपहर के बारह बज के पंद्रह मिनट, यानी कि सवा बारह हो रहा है। तो एक खूंटा हमने फोड़ दिया है, देखिए उतनी लकड़ियाँ, इतनी लकड़ियाँ उससे निकली, अब एक ये रहा है। थोड़ी देर लंच तक इसको भी फोड़ने की कोशिश करते हैं। लगभग दो घंटे लग गए हमें एक को फोड़ने में, काफ़ी मेहनत लगती है इस लकड़ी को फोड़ने में।
तो दोस्तों फाइनली लंच कर लिया है, अभी घर में हूँ। अभी काफ़ी हार्ड वर्क हो गया आज, आप लोगों ने देखा। इसी तरह पहाड़ों में सुबह से शाम तक काम ही होता है। और आवाज़ सुन रहे होंगे आप, प्रचार प्रसार का माहौल चला है। परसों चौदह फरवरी को अभी चुनाव है, तो गाड़ियाँ आ रही है, अपनी प्रचार वगैरह कर रही हैं। तो आज काफ़ी शांति महसूस हो रही है, घर ही में है। मैं अभी व्यू दिखाता हूँ दोपहर के समय में, क्लाउड आ चुके हैं आसमान में हल्के। तो एक बार शानदार नज़ारे देख लेते हैं, फिर देखते हैं दिन भर और कितना काम हमारा यहाँ पर हो सकता है, घर पे है। दोस्तों अभी समय हो रहा है साढ़े तीन बजे। मैं मस्त अपने जंगलों में घर के काम से थोड़ा बिजी था, घर का काम कर रहा था। और पीछे देखिए मस्त ग्रीन वादियाँ आ रही हैं। और मुझे अभी कमेंट मिला दोस्तों, जो सुबह सौरभ भाई का ब्लॉग आया था उस पर मैंने कमेंट किया था कि आपके ब्लॉग में मज़ा आया, तो उन्होंने मेरे को हार्ट लाइक रिप्लाई दिया है। काफ़ी अच्छा लगा दोस्तों उनके रिप्लाई से, काफ़ी मन अभी खुश है, बहुत खुशी मिल रही है कि भाई ने मुझे रिप्लाई किया। उनको देखकर भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। और दोस्तों जितना मैं ये कर रहा हूँ, जितना कुछ कर रहा हूँ, बस अपनी फैमिली, अपने मम्मी पापा के लिए कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत तकलीफ़ें उन्होंने भी देखी हैं, अभी तक देख रहे हैं, बहुत कष्ट उन्होंने देख रखे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि जितना भी हो सके, अगर मेरी तरफ से, मेरे अगर मेरे उससे उनका कुछ अच्छा हो सके, उनको लाइफ में खुशी मिल सके, तो मैं पूरी कोशिश करूँगा। और बाकी आप लोगों का सपोर्ट और आप लोगों का प्यार है वो मुझे मिल ही रहा है, और आपके सपोर्ट, आपके प्यार की बहुत ज़रूरत है दोस्तों। मैं भी एक Mukteshwar से एक मिडिल फैमिली से रहता हूँ, बहुत तकलीफ़ें होते हैं हमारे जीवन में, फिर भी मैं आप लोगों को शेयर, आप लोगों के साथ शेयर करता करता हूँ अपनी लाइफ, हम लोग कैसे रहते हैं, क्या रहते हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को इसी तरह इस चैनल के वीडियोस पसंद आती रहेंगी और अपना सपोर्ट और प्यार आप ज़रूर देते रहेंगे।
तो दोस्तों अभी शाम के साढ़े पाँच बजे का समय हो रहा है और मैं जा रहा हूँ पानी भरने के लिए। ऐसा तो है नहीं कि यहाँ पर हमारे घर में पानी घर के आगे आता हो, तो ऐसे ही नेचुरल स्रोत जो होते हैं हमारे नौले जिनको हम बोलते हैं, वहाँ से पानी भरता है भरना पड़ता है पीने के लिए। तो चलता हूँ नौले, और जो ये टिन देख रहे हैं, ये ऐसे टिन से पानी लाना पड़ता है, लगभग दो तीन टिन। तो पानी भरते हैं। व्यू कुछ इस प्रकार आ रहा है अभी शाम के समय में, बादल एकदम आ चुके हैं, सनसेट भी होने वाला है, ठंडा काफ़ी हो रहा है आप देखिए। और नीचे देखिए क्या मस्त नमी हो रखी है खेतों में, पूरा आड़ू का बगीचा और पूरा छटाई वटाई करके सब रेडी है। नीचे मटर बो रखे हैं, गेहूं बो रखे हैं और थोड़ा बहुत छोड़ रखा है आलू के लिए, आलू लगाए जाएंगे। इस प्रकार का होता है आड़ू का पेड़, देखिए बढ़िया छटाई कर रखी है, पूरा बगीचा है आड़ू का ही है। तो चलता हूँ मैं नौले, मैं आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों मैं पहुँच चुका हूँ नौले पे। ये वो टिन जिससे पानी ले जाना है मुझे, और ये हमारा वो नौला प्राकृतिक स्रोत पानी का। मैं अंदर चलता हूँ, दिखाता हूँ आपको। ये देखिए इस प्रकार पहाड़ों में नेचुरल स्रोत होते हैं पानी के, जिसे हम नौला बोलते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अभी शाम का समय है और मम्मी जी और बुआ जी कहीं से आ गए हैं, कहीं गए थे पड़ोस वाले गांव में। आगे से बुआ जी और पीछे से ये मेरी मम्मी जी हैं और बहुत दूर से आ रहे हैं अभी।
तो दोस्तों मम्मी और बुआ जी काफ़ी दूर से आ रहे हैं, अभी पड़ोस वाले गांव में गए थे जहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ। और देखिए काफ़ी चढ़ाई चढ़ के आ रहे हैं, तो थकान हो रही है। घर पे पहुँच जाएंगे, अब चाय वाय पियेंगे तो थोड़ा रिलैक्स हो जाएगा। तो दोस्तों मैं भी आपको बता रहा था, जो भी करना है जब तक ज़िंदगी है, जो भी करना है बस माँ बाप के लिए करना है, यही दिमाग में सोच लिया है। बहुत कष्ट देखे हैं मम्मी लोगों ने, बहुत कष्ट अभी झेल रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ इनकी लाइफ में कुछ बढ़िया हो और मैं निरंतर प्रयास करते जाऊँगा जितना भी मेरे से हो सकेगा। बाकी आप लोग सपोर्ट और अपना प्यार बनाए रखें बनाए रखना। तो मम्मी और बुआ जी लोग आ रहे हैं, जो सामने आपको गांव दिख रहा है वहाँ से किसी के यहाँ बैठने गए थे। तो अभी जो आ रहे हैं वहाँ से नीचे से लगभग इस वाले चढ़ाई एकदम जंगल होते हुए यहाँ पे, तो काफ़ी चढ़ाई इन्होंने चढ़ी हुई है। नीचे रास्ता है, वहाँ से लगभग एकदम ऊपर एकदम खड़ी चढ़ाई जंगल चढ़ते हुए आ रहे हैं। और अभी देखिए मौसम काफ़ी शानदार मौसम हो चुका है, कोहरा आ चुके हैं, सनसेट हो चुका है, तो ठंडा शुरू हो चुका है पहाड़ों में। तो ये हैं अभी शाम के समय में नज़ारे। तो दोस्तों ये हैं अभी शाम के नज़ारे और ये था हमारा दिन भर का ब्लॉग। I hope आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अभी पहाड़ों पे देखिए कोहरा आ गया है धीरे धीरे और सामने मस्त जंगल दिखता है, वो भी अभी दिखना बंद हो गया है। तो ठंडा स्टार्ट हो चुका है काफ़ी ख़तरनाक पहाड़ों पे। और मैं भी अभी जंगल के किनारे में हूँ, देखिए नीचे भी जंगल है मस्त। अगर दिन होता धूप आए रहती मस्त व्यू अभी देखने को मिलता। तो अभी सारा कुछ पैक होने लगा है धीरे धीरे पहाड़ों में। तो ये था हमारा दिन भर का ब्लॉग। आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट में शेयर करिएगा। तो मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद।